हेलो एवरीवन, मैं तो नवरात्र में पनीर की रेसिपी नहीं डाल पाई, बिना लहसुन प्याज वाली रेसिपी है ये। और इसे अभी तो मतलब सीज़न चल रहा है पर्वों का, जैसे अभी दीपावली आने वाली है, उसके बाद बिहार में छठ होती है तो छठ भी आने वाली है, तो इन सब में भी बहुत लोग लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, तो उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही परफेक्ट है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको किस तरह से बनाना है आपको वीडियो में बने रहना होगा। मैंने जिस तरह से बनाया है, अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब देना ना भूलें। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है कि कढ़ाई में डाल दिया है घी एक बड़ा चम्मच, जिसे मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। अभी लाइट नहीं है, कटी हुई है, तो थोड़ी सी मेरी लाइट कम दिख रही है यहाँ पे। और घी को अच्छे से गर्म कर लेना है और सात्विक भोजन बना रहे हैं आप तो मतलब एकदम सिंपल सोबर बनाना है इसको। तो मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया आधा चम्मच के लगभग, और एक हरी मिर्च को मैंने कट करके डाल दिया है। यहाँ पर हरी मिर्च की क्वान्टिटी आप बढ़ा कर ले सकते हैं। हरी मिर्च जब मतलब कि अगर सिंपल खाना बनाते हैं और उसमें हरी मिर्च को हल्का सा तड़का लगा देते हैं, अच्छे से उसको पका लेते हैं, तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छे से इन्हेंस होकर आता है। और थोड़ी सी मैंने शिमला मिर्च ली है, आधे आधा मैंने लिया, एक बड़े साइज़ का शिमला मिर्च था तो मैंने उसका आधा पार्ट ले लिया है और छोटे छोटे पीसेस में मैंने कट कर लिए हैं। हल्का सा मैंने इसको स्टर दिया, बहुत मैंने नहीं पकाया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया टमाटर। टमाटर मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के लिए हैं, क्योंकि ग्रेवी बनाने के लिए तो कुछ चाहिए अच्छा सा टेस्ट आने के लिए। तो बड़े साइज़ के मैंने दो टमाटर लिया है, उसे मैंने चौकोर टुकड़ों में, छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब आपको इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस अच्छे से मिला देना है, फ्लेम को रखना है मीडियम टू हाई, और इसको इसी तरह हल्का फुल्का चलाते हुए हल्का सा सॉफ्ट करना है। तो लगभग दो तीन मिनट के लिए मैं इसे सॉफ्ट होने देती हूँ हल्का सा। तब तक चलिए मैं पनीर बता देती हूँ। मैंने पनीर ये घर में बनाया हुआ है, क्योंकि मतलब व्रत वाले सीजन में पनीर कोशिश करें कि घर में ही बना लें। अगर नहीं बनाना चाहते तो रेडीमेड भी लाकर यूज कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन नवरात्र में बाज़ार वाला पनीर यूज ना करें, क्योंकि उसमें मैदा डाला हुआ होता है और टाइम में आप खा सकते हैं बाज़ार वाला भी। तो पनीर बनाना भी बहुत आसान तरीका है, बहुत सारे आप वीडियोज़ आपने भी देखे होंगे। तो पनीर को क्या करना है बनाने के लिए आपको ले लेना है मतलब क्रीम वाला दूध। उसको लेकर लेने के बाद आपको अच्छे से उबाल लेना है। एक उबाल जब आ जाए तो उसको गैस को बंद कर देना है। गैस को बंद करने के बाद या तो आप विनेगर से या फिर नींबू के रस से भी आप इसको फाड़ सकते हैं। तो नींबू के रस से अगर फाड़ना है तो नींबू का अच्छा सा रस निकाल के उसके बीज वगैरह को अच्छे से छान लें। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा डालें और कंटिन्यू चलाते रहें। गर्मा गर्म दूध में डालेंगे तो तुरंत पानी और जो ये छेना है अलग अलग हो जाता है। लेकिन इसको छानने के लिए आपको क्या करना है कि छन्ने में कॉटन का कपड़ा रखना है। उसके बाद आपको दूध जो फटा हुआ उसको डाल देना है। डालकर दो तीन पानी से अच्छे से धुल देना है और अच्छे से टाइट उसको कर कर अच्छे से लपेट सपेट कर उस पर भारी सामान रख के उसको पानी को निकलने के लिए तीन चार घंटे के लिए छोड़ देना है। तो आपका पनीर बिल्कुल इस तरह से निकल कर आ जाएगा। घर में इस तरह के सॉफ्ट स्पंजी पनीर निकालना भी हार्ड नहीं है, आप निकाल कर देखिए बहुत आसानी से निकल जाती है। और इसी बीच देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये सब सभी चीज़ें हल्की सी सॉफ्ट हो गई। आप देख सकते हैं इसके पीसेस नज़र आ रहे हैं, मतलब पूरी तरह से ये गली हुई जैसी नहीं है।
तो फ्रेंड्स, इस स्टेज पर आपको डाल देनी है हल्की सी हल्दी कलर के अनुसार। और यहाँ पर मैंने सेंधा नमक का यूज़ किया है। व्रत वाले में सेंधा नमक ही जनरली यूज़ की जाती है। सेंधा नमक कभी कभी ढेला वाला होता है तो उसको ला कर हल्का मिक्सी में चला देंगे तो पाउडर शेप में आ जाती है। उसके बाद क्या करना है कि इसको अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद यहाँ पर अगर आप चाहें तो थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने भी डाला है तो, लेकिन यहाँ पर देगी मिर्च मैंने डाला है। मैं स्पाइसी बहुत ज़्यादा नहीं कर रही हूँ, तो देगी मिर्च से कलर भी सुंदर आता है और एक मतलब कि हल्का सा फ्लेवर आ जाता है। उसके बाद मैंने इसको अच्छा सा टेस्ट देने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ क्रीम। घर की फ्रेश मलाई जो होती है वो निकाल लें या फिर बाज़ार में भी अमूल क्रीम क्रीम मिलती है वो ले लें। उसके साथ थोड़ी सी दूध ज़रूर ले लें ताकि उसमें ग्रेवी में एक क्रीमी टेक्सचर आ जाए। अगर आपके पास मलाई ज़्यादा मात्रा में है तो आप यहाँ मलाई की क्वांटिटी तीन चार चम्मच ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर छोटे चम्मच से दो चम्मच लिया था, थोड़ी सी दूध मैंने ले ली थी। इन सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर कुछ टाइम के लिए पकने देना है ताकि ग्रेवी में मतलब अच्छे से गाढ़ी हो जाए। टमाटर तो ऑलमोस्ट आधी सॉफ्ट हो गई है, अगर दूध के साथ उबले भी थी तो और भी थोड़ी सी ग्रेवी इसकी गाढ़ी हो जाए, क्योंकि मैंने मसाले इसमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं किए, एकदम सिंपल सोबर मैंने बनाया है। और फ्रेंड्स देख सकते हैं बिना धनिया पाउडर वगैरह के भी ग्रेवी बहुत अच्छी तैयार हो जाती है अगर इस तरह से आप बनाते हैं तो। तो यहाँ पर अच्छे से मसाले पक जाने के बाद कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो गई और मेरी लाइट भी आ गई है। तो इसी बीच मैंने जो पनीर को तैयार करके रखा हुआ था उसे मैंने डाल दिया है। अगर आप इसका और फ्लेवर बढ़ाना चाहते हैं तो पनीर को हल्का सा घी में सौते करके भी डाल सकते हैं, फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा। या फिर हल्का बटर भी डाल सकते हैं, बटर भी एकदम सिंपल सोबर। अगर आप घर में बनाया हुआ बटर यूज करते हैं तो बटर की भी बहुत सारी वीडियोज आपने देखी होंगी, बटर बनाना भी बहुत आसान है। तो इस तरह से मैंने एक चम्मच यहाँ बटर डाला, ये होममेड बटर है फ्रेंड्स, इसकी वीडियो भी मैं आगे आपको कोशिश करूँगी डालने की, ऐसे आप यूट्यूब पर जाके देख सकते हैं। तो बटर मैंने एक चम्मच डाल दिया ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाए। अच्छे से मिला लिया और ग्रेवी मैंने बहुत ही कम रखा है, देख रहे हैं पनीर के साथ एकदम लटपटा सा हो गया है। तो इस तरह से आप पूड़ी पराठा या फिर अरवा चावल वगैरह मतलब कि यूज करते हैं लोग पर्व में या फिर नवरात्र में तो कुट्टू का आटा वगैरह यूज करते हैं। तो जो भी आप जिस तरह की आप रोटियां खाना पसंद करते हैं नवरात्र में उस तरह से यूज करें, या फिर नॉर्मल डे में अगर आप बिना लहसुन प्याज की रेसिपी बना रहे हैं तो नॉर्मल में अरवा चावल वगैरह के साथ भी इसे खाएँ, पराठा के साथ खाएँ, रोटी के साथ खाएँ। और देखने में देखने कितनी अच्छी ग्रेवी इसकी बनकर तैयार हो गई है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आया है, हल्का सा फ्लेवर इसमें है। और यहाँ पर मैंने गरम मसाला भी नहीं डाला है। अगर आपको गरम मसाले का फ्लेवर चाहिए तो घी में एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दें, उससे टेस्ट आपको बहुत अच्छा आ जाता है। लेकिन मैंने बहुत ही साधारण बनाया है। अब आपको क्या करना है कि उतारने के जस्ट पहले जब तेल सेपरेट हो जाए तो आपको क्या करना है, इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती डालकर इसको अच्छे से सर्व करना है। तो चलिए मैं भी प्लेट में निकाल लेती हूँ और गर्मा गर्म परोसती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए मेरी पनीर की एकदम सिंपल मतलब सादगी वाली रेसिपी बनकर तैयार हो गई बिना लहसुन प्याज के। कुछ कुछ बातों का ध्यान रखिए, क्रीम अच्छे से तैयार मतलब कि ग्रेवी अच्छे से तैयार करने के लिए टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने दें, उसमें अच्छा खासा क्रीम डाल दें।
तो बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है गरम मसाले का फ्लेवर देने के लिए। आप यहाँ पर बड़ी इलायची और दालचीनी का टुकड़ा डाल दे, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। लेकिन मैंने देखा आपने बहुत ही सिंपल बनाया है, मैंने बहुत कुछ नहीं डाला है इसमें। और यहाँ मेरी सात्विक पनीर की रेसिपी बनकर तैयार हो गई। फ्रेंड्स, आई होप आपको बहुत पसंद आई होगी। आप इसे ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैंने टेस्ट बहुत अच्छा दिया है। और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट ज़रूर करें। आपका एक कमेंट्स, आपकी एक लाइक मुझे बहुत पुश करता है नए नए वीडियोस डालने के लिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नए वीडियोज़ के साथ। Okay, bye bye, thanks for watching. जय माता दी दोस्तों।